हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आपका Cook With Meenaxi में। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ सुबह की चाय के लिए हल्का फुल्का सा और बहुत ही कुरकुरा सा एक नाश्ता। चलिए इसे कैसे बनाते हैं ये हम सीख लेते हैं। रेसिपी को शुरू करने से पहले फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe कर लीजिए, जिससे मेरे आगे आने वाले videos आप तक पहुंचते रहें। चलिए तो शुरू करते हैं हमारी बहुत ही चटपटी और मज़ेदार बनने वाली इस रेसिपी को। तो इसके लिए हमें एक कप गेहूं का आटा चाहिए, साथ ही एक छोटा चम्मच अजवाइन लिया है मैंने, जिसको मैंने ऐसे हाथों से क्रश करके डाला है। साथ ही मैंने यहाँ पर लिए एक छोटा चम्मच कलौंजी यानी कि मंगरेला। साथ ही इसमें ऐड करूँगी मैं एक छोटा चम्मच नमक, एक छोटा चम्मच हल्दी भी ऐड कर देंगे। यहाँ पर मैंने एक छोटा चम्मच भुना जीरा पाउडर भी डाला है। साथ ही इसमें एक चौथाई कप सूजी भी डालेंगे, जिससे ये बहुत कुरकुरा बनेगा। और इसी के साथ दो बड़े चम्मच तेल भी डालेंगे। आप चाहें तो घी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इन सभी चीज़ों को हमें इस तरह से हाथों से मिलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लेना है, जिससे इन सभी का फ्लेवर आटे में आ जाए। जब ये आटा अच्छे से मिल जाए तो इसमें हमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालना है। इस तरह से इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए हम इसका एक डो तैयार कर लेंगे, जो ज़्यादा सॉफ्ट भी ना हो और ज़्यादा हार्ड भी ना हो। और आप देख सकते हैं आटा अच्छे से कंबाइन होकर तैयार हो चुका है। तो आटा लगकर तैयार हो चुका है। इसे हमने ना ज़्यादा हार्ड रखा है और ना ही ज़्यादा सॉफ्ट। चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर दो उबले हुए आलू लिए हैं, जिनके छिलके मैंने उतार कर रख लिए थे। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हम फॉक से चलाते हुए इन्हें अच्छे से मैश कर लेंगे। आलू अच्छे से मैश हो गया है। तो अब इसमें हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच भुना जीरा पाउडर, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर भी डालेंगे। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और साथ ही इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच नमक। और साथ ही इसमें हम डालेंगे एक चम्मच कसूरी मेथी, जो मैंने गरम करके क्रश करके रख ली थी। और साथ ही फ्रेंड्स, आलू के मसाले में मिलाने के लिए मैंने यहाँ पर दो चम्मच बेसन लिया है, जिसे हमें धीमी आंच पर सेक लेना होगा। बेसन मिलाने से फ्रेंड्स आलू में जो मॉइस्चर है वो ख़त्म हो जाएगा और ये इस रेसिपी का सीक्रेट भी है। और आलू में भुना हुआ बेसन मिलाने से इस रेसिपी का टेस्ट और भी बढ़ जाएगा। तो इन सभी चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। फ्रेंड्स, आलू की स्टफिंग बनकर तैयार है। अब हम इसे साइड में रख देंगे और चलते हैं डो की तरफ। जो आटा हमने लगाया था फ्रेंड्स, उसकी हमने दो लोइयां बना ली हैं और इसे हम थोड़े से आटे की हेल्प से इस तरह से बेलते जाएंगे। इस तरह से फ्रेंड्स इसे बेलते हुए हमें इसकी एक बहुत बड़ी रोटी बना लेनी है। जितना बड़ा हमारा चकला दिख रहा है ना फ्रेंड्स, इसी साइज़ में हमें इसे बेल लेना है। इसे हमें इस तरह से बेलते हुए फैला लेना है फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स, इसकी थिकनेस हमें रोटी से बस थोड़ी सी मोटी रखनी है। तो हमारी एक रोटी तो बनकर तैयार हो चुकी है। अब इसके ऊपर हमें आलू वाली स्टफिंग को फैला देना है। तो इस तरह से फ्रेंड्स हमें थोड़े-थोड़े आलू की स्टफिंग को लेकर पूरी चपाती पर फैला लेना है। आलू की स्टफिंग को मैंने फ्रेंड्स पूरी चपाती पर अच्छे से फैला लिया है और इसके ऊपर अब हम रखेंगे एक और इसी के साइज़ की बनाई हुई चपाती। और फ्रेंड्स हल्के हाथों से इसे प्रेस करते हुए इसके एंड्स को हमें दबा देना है। और फ्रेंड्स हल्का सा बेलन चलाते हुए हमें इसे एक बार फिर से बेल लेना है। अब आ रही है फ्रेंड्स इसे कट करने की। तो फ्रेंड्स इसे कट करने के लिए आप किसी शार्प नाइफ का यूज़ करें। तो इसे हमें पहले वर्टिकल लाइन में कट कर लेना है। इसे कट करने के बाद इसे हमें हॉरिजॉन्टल लाइन में भी कट कर लेना है और ये इस तरह का एक स्क्वायर बॉक्स बन जाएगा।
और इसी स्क्वायर बॉक्स से हमें अपने snacks का डिज़ाइन बनाना है। इसी तरह से हमें इसे फोल्ड करते हुए हमें दोनों साइड से इसे उठाना है। इसी तरह से इसका फ्रेंड एक डिज़ाइन बन जाएगा। और ये देखिए हमारा फ्लावर समोसा बनकर तैयार है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं डिज़ाइन देखने में कितना प्यारा लग रहा है। इसकी ये जो डिज़ाइन है फ्रेंड्स ये बहुत ही यूनिक है। तो अगर आप चाय के साथ कुछ नमकीन snacks खाना पसंद करते हैं तो ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आने वाली है। तो चलिए अब हम इसे फ्राई कर लेते हैं। इसे फ्राई करने के लिए हमें ऑयल को गर्म कर लेना होगा। फ्राई करने के लिए आप ऑयल को हाई फ्लेम पर गर्म कर लीजिएगा। ये ऑयल अच्छे से गर्म हो जाए तो हमें सारे फ्लावर समोसा फ्राई करने के लिए इसमें डाल देना है। गरम तेल से हाथों को बचाते हुए हमें इसमें एक एक करके सारे फ्लावर समोसा डाल देने हैं। तो फ्रेंड्स देखिए एक कप गेहूं के आटे से ये कितना सारा snacks बनकर तैयार हो जाता है। तो जब चाय के टाइम पर हमारा मठरी या बिस्किट खाने का मन करता है फ्रेंड्स तो इसे आप घर पर ही बनाकर पूरे परिवार के साथ एंजॉय भी कर सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी भी बनता है और बहुत ज़्यादा टेस्टी भी लगता है। तो एक बार ही फ्रेंड्स आप ये फ्लावर डिज़ाइन वाला समोसा घर पर बनाकर देखिए और पूरे परिवार के साथ इसे चाय के साथ एंजॉय भी कीजिए। इसी तरह से कंटिन्यू चलाते हुए इन्हें हमें फ्राई कर लेना है और ये अब अच्छे से सिक चुके हैं तो इन्हें हम निकाल लेते हैं। इन्हें सिकने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगा, ये चार से पाँच मिनट में सिक कर तैयार हो चुके हैं। और फ्रेंड्स आप इसे बना करके एक एयर टाइट कंटेनर में रखकर कुछ दिनों के लिए स्टोर भी कर सकते हैं। और अगर आप कहीं बाहर जा रहे हो तो आप इसे बनाकर साथ में लेकर भी जा सकते हैं। तो मैंने बाकी बचे हुए फ्लावर समोसे भी फ्राई कर लिए हैं। तो देखिए फ्रेंड्स ये यूनिक डिज़ाइन वाले हमारे फ्लावर समोसे बनकर तैयार हो चुके हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपको चाय के साथ मठरी वगैरह खाना पसंद है तो आप ये वाला snacks ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। और फ्रेंड्स ये घर पर ही अवेलेबल बहुत कम चीज़ों के साथ जल्दी से बनकर तैयार भी हो जाता है। फ्रेंड्स आप एक बार इस रेसिपी को घर पर ज़रूर ट्राई करें। चाय के साथ तो इसका कॉम्बिनेशन बहुत ही जमता है। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक Share ज़रूर करिएगा और चैनल को Subscribe करना बिल्कुल ना भूलें।